आज Sangeeta Cooking में Holi Special सूजी के मालपुए बन रहे हैं, तो चलिए मैं बनाती हूँ। तो ये देखिए, ये हमने कटोरी के माप से लिया है सूजी और दूध बराबर भाग में, और उसमें हमने दो चम्मच पीसी हुई चीनी ले लिया। चूँकि मैं पहले घोल चुकी थी, पर किसी की फरमाइश थी तो मैंने ये वीडियो बनाया। तो ये देख सकते हैं, इसमें हमने सूजी, दूध और लगभग दो चम्मच मलाई डाल के इसे फेंट के हाफ आधा घंटा पहले रख दिए थे, और उसी में दो चम्मच हमने पीसी हुई चीनी डाला और हाफ टेबल स्पून हमने इलायची का पाउडर डाला और हाफ टेबल स्पून हमने इसमें सौंफ का पाउडर डाल दिया। इससे इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी लगती है मालपुए की। और आप मैदे के, आटा के, जिसके भी पुआ बनाएं, लेकिन जो पुआ ये सूजी वाले लगते हैं वो कोई नहीं नहीं, बहुत ही खाने में मस्त और बहुत जल्दी भी बन जाता है। तो इसे घोल के लगभग हमें कम से कम एक घंटे ज़रूर छोड़ना। अगर आपके पास सूजी मोटी वाली हो तो आप उसे एक बार मिक्सी सर ग्राइंडर में उसे ग्राइंड कर लें और महीन कर लेंगे। चूँकि ये पतले, देखिए ये होममेड मलाई है, इसमें से हमने दो चम्मच इसमें डाला था। तो मैंने आपको माप के साथ सारी सामग्री दिखा दी। कभी-कभी सूजी, कुछ सूजी ऐसे होते हैं जो ज़्यादा ही पानी या दूध ऑब्जर्व करते हैं, तो कम पड़े तो थोड़ा दूध और डाल दीजिए, पर बैटर इसका ऐसे ही होना चाहिए, ना तो बहुत गाढ़ा ना ही पतला। तो ये लीजिए, हमने इसे ढक दिया और हाँ आधे घंटे और छोड़ेंगे। तब तक मैं क्या करूँ, इसके लिए हमने, हमें sugar syrup बनाना है, चाशनी। पर एक कटोरी हमने उसमें चीनी लिया तो डेढ़ कटोरी इसमें हमने पानी लिया। पर ध्यान रखना, इसे खूब अच्छी तरह से पकाना है, पर एक तार दो तार की चाशनी हमें नहीं बनानी। और इसी में हमने हाफ टेबल स्पून के लगभग में इलायची पाउडर डाला और छः सात केसर के धागे भी डाल दिए। इसे देखने में जब आप इसमें पुआ डालेंगे तो उसका कलर बहुत ही सुंदर आएगा। तो इसे बस हमें अच्छी तरह से चीनी को पकाना है, हम एक तार दो तार की चाशनी नहीं बनाना। अगर आप एक तार दो तार की चाशनी बना देंगे तो पुआ है वो बिल्कुल चिपचिपा हो जाएगा। पर बिल्कुल ऐसे ही पतली सी चाशनी बना के डाल के और तुरंत निकाल देंगे तो वो पुआ में क्या है कि बिल्कुल चिपचिपा नहीं होगा, देख के पता भी नहीं चलेगा कि ये चाशनी में डुबाया हुआ पुआ है। और जो लोग ज़्यादा चीनी नहीं खाना पसंद करते वो फिर वो सूखा भी खा सकते हैं, क्योंकि उसमें दो चम्मच तो हमने sugar powder डाला ही है।
ये लीजिए हमारा चाशनी बन के तैयार हो गया। और ये सूजी भी हमारी अच्छी तरह से फूल गई है, चूँकि हमने आधे घंटे पहले भी भिगोया था और 10-15 मिनट यहाँ और भी हमने इसे भिगोया, छोड़ा रेस्ट पे। तो अब हम इसे बनाने चलते हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसमें हमें अब कुछ भी नहीं डालना। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छी तरह से मिल गया। अब हमें एक चीज़ डालना है, इसमें हमें half table spoon baking powder डालना है। बेकिंग पाउडर डालने के बाद इसे इसमें एक चम्मच ऊपर से दूध डाल देंगे और फिर इसे मिलाएंगे। एक चम्मच दूध डाल देने से क्या होगा, बेकिंग पाउडर पूरे सामग्री में अच्छी तरह से मिल जाएगा। तो इसका बैटर जो है आप देख सकते हैं, ये तो न पतला है और बहुत ही न गाढ़ा है और इसी तरीके से हमें बनाना है। तो ये लीजिए, हमने पहले एक बना के देख लिया था, फिर आपको दिखा रहे हैं। आप देखिए, बस एक चम्मच गोल से चम्मच से एक ही जगह हमें डालना है और ऐसे करके जैसा कढ़ाई में आपका आटे उतना बनाइए। जैसे इस कढ़ाई में हम मैं बना रही हूँ तो इसमें तीन तो आसानी से बन जाएंगे। और ये आप ये भी देख सकते हैं, मैंने कढ़ाई भर के तेल भी नहीं लिया। ये हालांकि ये मैं तो देसी घी में बना रही हूँ, क्योंकि malpua पुआ जो भी बनता है वो तो या तो रिफाइंड ऑयल में बनाए और नहीं तो इसे देसी घी में बनाए। देसी घी का बना हुआ ज़्यादा ही स्वादिष्ट होता है। तो ये लीजिए, अब क्या करना है, चारों तरफ से घी को हमें उस पुए के ऊपर डालना है ताकि ये अच्छी तरह से सिक जाए और एक साइड बढ़िया से सिक जाएगा तब हम इसे पलटेंगे। पर एक बात का ध्यान रखना है, फ्लेम हमेशा लो होना चाहिए, फ्लेम को ना बढ़ाएं। तो देखिए कितने आसानी से पलट गया, ना तो ये फटा ना तो टूटा और ना ही कढ़ाई में बिखरता है। तो इसे देखिए हमने अच्छी तरह से बहुत ही बढ़िया से इसे पलटेंगे। तो ये थोड़ा पलटने में अगर दिक्कत होगा तो भी ये टूटेगा नहीं, ये बहुत बढ़िया बनेगा। लेकिन ध्यान रखना है, इसे हमें बना जितना टाइम ये लेगा ये इसे सीखने में ही लेगा, क्योंकि ना तो घोलने में हमें ज़्यादा परेशानी है और ना तो इसे इसके chasni बनाने में। पर इसे बहुत ही, जो लोग पुआ बनाते हैं मैदे का या आटा का, उन्हें पता है पुआ हमेशा लो फ्लेम पे बहुत आराम से सिका जाता है। अन्यथा क्या होगा, ऊपर से तो ये लाल हो जाएगा पर अंदर से कच्चा रह जाएगा। पर आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से सिक रहा है। तो मैं यह बता रही थी आपको कि पहले से मैंने क्यों घोल के रखा। मैं मैं कोई वीडियो बनाने के मूड में नहीं थी। अचानक से किसी परिवार वाले का ही फ़ोन आया, उसने मेरे से पूछा आज क्या स्पेशल बन रहा है। मैंने बोला सूजी का malpua, तो वीडियो बना के हमें भी दिखाओ। तो फिर मैंने उसे आपको माप सब अलग अलग दिखाया, क्योंकि मैं तो पहले घोल चुकी थी, पर माप में कोई अलग नहीं था। तो ये देख रहे हैं कितने अच्छे तरह से ये सिक भी रहा है और जब दोनों तरफ से सिक जाए तो इसे हमें क्या करना है, थोड़ा दबा दबा के सेकना है। तो चम्मच के सहायता से हमें हल्का हल्का दबाना है और बिल्कुल पिंक कलर का कलर इसका हल्का ब्राउनिश पे आ जाए तभी निकालिए, इसे बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद ना निकाले। ये तो बहुत ही कुरकुरा हो जाता है, ऊपर बहुत ही कुरकुरा, और जब आप चाशनी से निकालेंगे तो कुरकुरा के साथ साथ ये सॉफ्ट भी हो गया। तो जितना भी काम है इसमें आपको बस सेकने में ही जितना टाइम लगे। तो इस प्रकार जो लोग नए देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और लाइक कमेंट भी कर लें। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो फ्रेंड एंड फैमिली में शेयर भी कर दें, क्योंकि होली का टाइम है, सब लोग पुआ बनाते हैं और बहुत आसानी से बनने वाला पुआ मैंने आपको बना के malpua दिखाया है, क्योंकि इसमें कोई झंझट नहीं है। कई बार क्या होता है, हम मैदे का घोल बनाते हैं और पुआ बनाते हैं तो वो कढ़ाई में बिखरता है, पर ये बिल्कुल नहीं बिखर सकता है। आप छोटा बड़ा जैसा भी बनाना चाहेंगे आप बना लेंगे। तो देख सकते हैं इसका धीरे धीरे कलर कितना प्यारा आ रहा है और ये खाने में भी सारे पुओं से ज़्यादा स्वादिष्ट यही ये खाने में भी लगता है। तो आप एक बार हमारी तरह से ज़रूर बना लें। और एक बात और भी है, क्या है, हमने जो चीनी के chasni बनाए तो आप कई बार आप चाहें तो बिल्कुल दूध को रबड़ी बना के चीनी के साथ और उसमें भी इस पुए को आप डाल सकते हैं, तो वो भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो उसमें कुछ भी नहीं करना होता। अगर आप बोलेंगे तो मैं आपको बना के दूध वाले भी मालपुए बना के दिखा दूँगी जो, और अगर आप समझ गए हो तो आप खुद भी बना सकते हैं। सेम उसी प्रोसेस से दूध को बॉयल करना, पर दूध को क्या है थोड़ा गाढ़ा करना पड़ता है और उसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट डालने पड़ते हैं। और इसमें क्या है कि हम chasni से निकालने के बाद इसे गार्निश करते हैं, जो देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। और इस पर रबड़ी डाल के खाएं तो ये, या malai डाल के खाएं तो बहुत ही अच्छा बढ़िया लगता है। पर इसके साथ में दही भी अच्छा लगता है, दही और पुआ भी आप खाएं तो भी बहुत अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं जो भी टाइम लगा इसे सेकने में ही लगा और मैंने वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं किया। आप लोग और, और क्या है कि अब चम्मच के सहायता से हम इसके पूरे ही घी को निकाल देंगे। और फिर अगर आपके पास इस ऐसी चम्मच ना हो तो कोई बात नहीं, दो चम्मच एक नीचे और एक ऊपर से दूसरे चम्मच से दबाते हुए इसके पूरे ही घी को निकाल दे और फिर इसे निकालें, क्योंकि इसके अंदर वैसे भी सूजी के पुए के अंदर घी नहीं पकड़ता है, वो तुरंत ही निकल जाता है। तो देखिए इस प्रकार हमने इसे बना के निकाला और अभी मैं आपको गार्निश करके भी दिखाती हूँ।
और ये लीजिए हमने दूसरी बार भी डाल दिया। पर ऐसा नहीं है कि मैं आपको पूरा इसे फ्राई करते हुए दिखाऊंगी, बस डाल के और मैं जितना बनाई हूँ उतने को ही बना दिखाती हूँ आपको आगे मैं हमें क्या करना है। तो ये लीजिए हमने सेकंड राउंड भी डाल दिया। और अब भी जो हमने निकाला था वो अभी हल्का गरम गरम हो तभी आप उसे चाशनी में डाल दें और बस एक बार उलट पलट करके और निकाल देना। इसे ज़्यादा टाइम हमें चाशनी में नहीं छोड़ना। अगर छोड़ना होता और इसे ऑब्जर्व करता तो चाशनी हम ज़्यादा बनाते, इसीलिए चाशनी जो है हमें ज़्यादा भी नहीं बनाना। तो इस प्रकार बस उलट पुलट पलट करके और इसे हम दबाते हुए वापस से निकाल देंगे। इसमें हमें चाशनी बिल्कुल नहीं चाहिए। तो इसे देखिए हमने मैं ऐसे ही निकाल दी और आप देख सकते हैं इसमें कितना क्रिस्पी हुआ है कि ये देखने से ही पता चल रहा है कि बहुत ही क्रिस्पी है। तो ये लीजिए हमने इसे निकाल लिया। और इस प्रकार जब सेकंड राउंड का भी हमारा पूरा सिक गया है तो हम उसे भी गरम-गरम ही डाल के और बस एक बार में उलट पलट के निकाल देंगे। इसे बहुत टाइम नहीं रखना है। तो इस प्रकार आप लोग होली पे ज़रूर बनाएं। आने वाले जितने भी आगंतुक होंगे उन्हें खिलाएंगे तो उन्हें बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये बहुत जल्दी बनता है, बहुत टाइम भी नहीं लगता। तो ये लीजिए हमने एक बार और इसे चाशनी में डुबाया और इसे भी हम निकाल देंगे। मैं आशा करती हूँ आप लोगों को बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा। तो एक बार ज़रूर बनाएं और आप लाइक कमेंट ज़रूर करें और बनाने के बाद आप मुझे बताएंगे कि आपके, आपका malpua कैसा बना था। तो ये लीजिए हमने इतने सारे तो पहले बना दिए और अब मैं आपको गार्निश करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आप देख सकते हैं इसके ऊपर हमें ड्राई फ्रूट को बिल्कुल बारीक चॉप कर लेना है ये तो। और इसे ये हमने पिस्ते की को बारीक किया और उसे पहले डाल दिया। और पिस्ते डालने के बाद में हम इस पे थोड़ा सा आलमंड यानी बादाम के टुकड़े डालेंगे और उसी पे हम काजू के टुकड़े भी डालेंगे। और काजू और बादाम और, और पिस्ते से जब हम इसे सजाएंगे तो देखने में भी बहुत अच्छा और खाने में। और उसके बाद चम्मच में वो sugar syrup लेके थोड़ा-थोड़ा सा डाल देंगे ताकि ड्राई फ्रूट जो है वो भी अच्छा मीठा हो जाए। और जब आप किसी को खाने के लिए दे या सर्व करें उस टाइम आप क्या करेंगे, और इसी पे हमने एक एक थोड़ा थोड़ा सा केसर के धागे भी रख डाल दिए। आप देखते होंगे बड़े-बड़े मिठाई की दुकान में ऐसे ही मिलता है जिसके ऊपर केसर के थोड़े से धागे पड़े रहते हैं, जो देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए हमने सब पे एक एक धागे केसर के भी डाल दिए। और जब आप खाने के लिए सर्व कर रहे हो उस वक्त आप इसके ऊपर या तो फ्रेश मलाई या रबड़ी बना के रखें, उसे डाल के सर्व करें, पर पहले से डाल के ना रखें। तो ये देखिए हमने हमारा कितना ही बढ़िया malpua बनके तैयार हो गया। Thank you.